Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Medz Rights. आज का video Madhya Pradesh NEET UG counselling round one के registration process के रिगार्डिंग है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही कर दें। वीडियो पूरा देखें और लाइक करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने ब्राउज़र में D M E dot M P online dot G O V dot in website को ओपन करेंगे। इसके बाद पहले नंबर पर दी हुई M P state combined U G counselling वाली हेडिंग पर क्लिक करेंगे। आपके ऐसा करते ही आप डायरेक्ट हो जाएंगे इस पेज पर। सिंस आप पहली बार वेबसाइट पर विजिट कर रहे हैं, इसलिए आपको सबसे पहले अपने प्रोफाइल क्रिएट करनी होगी। सो आप क्रिएट प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। यहाँ प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन लॉगिन होगा, जिसके लिए आपको NEET UG roll number enter करना है एंड then secret की। अब ये सीक्रेट की क्या है, तो इसके लिए आपको नीचे नोट दिया है, सीक्रेट की 16 डिजिट की होगी, जिसमें पहले आएगा एप्लीकेशन नंबर, फिर आएगा जीरो एंड फिर आपका नीट का स्कोर। मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू सीक्रेट की जनरेट करना बताती हूँ, आप उससे समझकर अपनी सीक्रेट की जनरेट कर सकते हैं। सपोज़ आपका नीट का एप्लीकेशन नंबर है two three two two one two three four five six eight nine. ये बारह डिजिट का नंबर है, राइट। आप इसे पहले लिखेंगे two three double two one two three four five six eight nine. इसके बाद आप कंटिन्यूएशन में ऐड करेंगे जीरो एंड जो भी नीट का स्कोर है। सपोज आपका नीट का स्कोर चार सौ है तो जीरो के बाद आप लिखेंगे फोर हंड्रेड। सीक्रेट की इस तरह से आपकी रेडी हो जाएगी। सीक्रेट की बना लेने के बाद आप उसे एंटर करेंगे, देन कैप्चा एंटर करेंगे एंड क्रिएट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। फिर आपके सामने कुछ इस तरह से डैशबोर्ड ओपन होगा, जिस पर आपका NEET UG roll number, all India percentile, all India rank, all India NEET score, आपका name, date of birth, father's and mother's name और जेंडर, ये ऑलरेडी फिल्ड शो होंगे। नीचे आपको अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स एंटर करनी है, जिसमें आपको अपना mobile number, alternate mobile number, email address, इन सबको फिल करना है। नेक्स्ट आप फिल करेंगे फ़ोटो आईडी प्रूफ और उस पर मेंशन नंबर। आपको ये बात ध्यान रखनी है कि फ़ोटो आईडी प्रूफ में आप अपना voter card, PAN card, driving licence, passport, twelfth class का एडमिट कार्ड और मार्कशीट या फिर बैंक पासबुक को चूज़ कर सकते हैं। बट आधार कार्ड का ऑप्शन नहीं मेंशन है तो आप उसकी डिटेल नहीं देंगे। इसके बाद आप अपना एड्रेस फिल करेंगे। इसके बाद अब आपको अपनी बैंक डिटेल्स फिल करनी होंगी, जिसमें आपको account number, account holders name, IFSC code, bank name and branch name, ये सब फिल करना है।
इसके बाद आप स्क्वायर बॉक्स में टैप करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। फिर नेक्स्ट डैशबोर्ड ओपन होगा, जहां आपको ओटीपी एंटर करनी है और पासवर्ड जनरेट करना है। आपका पासवर्ड स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। आप 8 से 15 कैरेक्टर तक का पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं, जिसमें कम से कम एक अपर केस, एक लोअर केस, न्यूमेरिक कैरेक्टर और एक स्पेशल कैरेक्टर शामिल ज़रूर होना चाहिए। ये सब फिल कर देने के बाद आप वैलिडेट एंड सेव पर क्लिक कर दें। सो नाउ आपको प्रोफाइल क्रिएट हो चुकी होगी। आप चाहें तो वेबसाइट से लॉग आउट कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने ये सब डिस्कस किया है कि प्रोफाइल क्रिएट कैसे करनी है। वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आप मेरा TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर लें, जिससे आपको सारी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन ऑन टाइम मिलती रहे। TELEGRAM CHANNEL की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है। Thanks for watching the video. Stay tuned. All the best.